ओम ब्रिम ब्रिहश्पते नमार भगवान ब्रिहश्पती देव की गृपा सदैव आप और आपके समस्त परिवार पर बनी रहे और आपकी संपुर्ण मनो कामनाएं भगवान श्री हर विष्णु की गृपा से पुरुण हो। दोस्तों आज की वीडियो में आप सुनेंगे ब्रिहश्पती वार व्रत की कथा। वह नतोवरत करती थी और नहीं किसी को एक भी पैसा दान में देती थी। वह राजा से भी ऐसा करने को मना किया करती थी। एक समय की बात है कि राजा शिकार खेलने वन को चले गए। उस समय घर पर सिर्फ रानी और दासी थी। उस समय भगवान ब्रिहश्पती देव साधू का वेशधारन करके राजा के दरवाजे पर भिक्षा मांगने आए। साधू ने रानी से भिक्षा मांगी तो वो कहने लगी हे साधू महाराज मैं इस दान और पुन्य से तंग आ गई हूँ। इस कार्य के लिए तो मेरे पती देव ही बहुत है। अब आप ऐसी कृपा करें कि सारा धन नष्ट हो जाए तथा मैं आराम से रह सकूँ। तब तुम तो बड़ी विचित्र हो। संतान और धन से कोई दुखी नहीं होता है। इसको तो सभी चाहते हैं। पापी मनुष्य भी पुत्र और धन की इच्छा करते हैं। अगर तुम्हारे पास धन अधिक हैं तो भूखे मनुष्यों को भोजन कराओ, प्याव लगवाओ, ब और आपका नाम परलोक में भी सार्थक होगा, एवं तुम्हें भी स्वर्गी की प्राप्ती होगी। परंतु रानी साधू की इन बातों से खुश नहीं हुई। उसने कहा, हे साधू महराज, मुझे ऐसे धन की आवश्यक्ता नहीं, जिसको मैं अन्य लोगों को दान देती फिरू, तथा जिसको रखने और संभालने में ही मेरा सारा समय नष्ट हो जाए। साधू ने कहा, हे देवी, यदि तुम्हारी ऐसी ही इच्छा है, तो जैसा मैं तुम्हें बताता हूँ, तुम वैसा ही करना। ब्रहश्पतिवार के दिन घर आंगन को गोबर से लिपना, अपने केशो को पीली मिट्टी से धोना, केशो को धोते समय स्नान करना, राजा से कहना वह हजामत करवाए, भोजन में मांस मदिरा खाना और कपड़े धोबी के यहां धोलने देना, इस प्रकार से साथ ब्रहश्पतिवार करने से तुम्हारा सारा धन नष्ट हो दर्ध्यान हो गये। जानते हैं, इसलिए मैं यहाँ पर कोई काम नहीं कर सकता, मैं अब परदेश जा रहा हूँ, वहाँ कोई काम धंदा करूँगा, शायद हमारे भाग्य बदल जाए। ऐसा कहकर राजा परदेश चला गया, राजा वहाँ जंगल से लकड़ी काट कर लाता और शेहर में बेश तो राणी ने अपनी दासी से कहा, हे दासी, यहाँ पासी के नगर में मेरी एक बहन रहती है, वह बड़ी धनवान है, तु उसके पास जा और वहाँ से पात से बेजर मांग कर लेया, जिससे कुछ समय के लिए गुजारा हो जाएगा। दासी राणी की बहन के पास गई, ल दासी ने ये बात अनेकों बार कही, परंतु राणी की बहन ने कोई भी उत्तर नहीं दिया, क्योंकि वो उस समय ब्रहश्पतिवार की कथा सुन रही थी, जब दासी को राणी की बहन से कोई उत्तर नहीं मिला, तो वो बहुत दुखी हुई, उसे क्रोध भी बहुत आया, वह लोट कर राणी से बोली, हे राणी, आथ की बहन तो बहुत ही घमंडी है, वह छोटे लोगों से बात भी नहीं कर दी, मैंने उससे कहा, तो उसने कोई उत्तर नहीं दिया, तो मैं वापस चली आई, राणी बोली, हे दासी, इसमें उसका कोई दोस नहीं है, जब बुरे की बहन ने सोचा, कि मेरी बहन की दासी आई थी, परन्तु मैं उससे बोली नहीं, तो इसलिए वह बहुत दुखी होगी, अतह कथा सुनकर और विश्न भगवान का पूजन समाप्त करके, वह अपनी बहन के घर आई, और कहने लगी, हे बहन, मैं ब्रिहश्पतिवार का वरत कर रही थी, तुम्हारी दासी हमारे घर आई थी, परन्तु जब तक कथा होती है, तब तक हम लोग न उठते हैं और नहीं बोलते हैं, इसलिए मैं नहीं बोली, कहो, दासी क्यो गई थी, रानी बोली, हे बहन, हमारे घर अनाज नहीं था, वैसे तुमसे कोई बात छुपी नहीं है, इस कारण मैंने अपने दासी को तुम्हारे पास पाच सेर बेजर लेने के लिए भेजा था, रानी की बहन बोली, बहन देखो, ब्रहश्पती भगवान सबकी वनों कामना पूर्ण करते हैं, देखो, शायद तुम्हारे घर में ही अनाज रखा हो, यह सुनकर दास से कहने लगी कि हे रानी, देखो, वैसे हमको जब अन नहीं मिलता, तो हम रोज ही वरत करते हैं, अगर इन से वरत की विधी और कथा पूछ ली जाए, तो उसे हम भी कर लिया करेंगे, तब दासी के कहने पर, रानी ने अपनी बहन से ब्रहश्पतिवार वरत के बारे में प पूजन करें, तथा दीपक जलावे, उस दिन एक ही समय भोजन करें, भोजन पीले खाद्यपदार्थ का करें, तथा कथा सुने, इस प्रकार करने से गुरु भगवान प्रसन्न होते हैं, अन पुत्र और धन देते हैं, इस तरह वरत और पूजन की विधी बता कर, रानी की दोनों ने निश्चय किया कि वे ब्रिहश्पती देव भगवान का पूजन जरूर करेंगी, साथ दिन के बाद जब ब्रिहश्पती वार आया, तो उन्होंने वरत रखा, घुर साल में जाकर चना और गुर भीन लाई, तथा उसकी दाल से केले की जड़ में विश्न भगव और दासी को देकर बोले, हे दासी, यह भोजन तुम्हारे और रानी के लिए है, तुम दोनों करना, दासी भोजन पाकर बड़ी प्रसन हुई, और रानी से बोली, रानी जी भोजन कर लो, रानी को भोजन आने के बारे में कुछ भी पता नहीं था, इसलिए वह दासी से बो वह व्यक्ति हम दोनों के लिए दो थालों में भोजन दे किया है इसलिए मैं और आप दोनों ही साथ साथ भोजन करेंगी फिर दोनों ने गुरु भगवान को नमस्कार करके भोजन प्रारंब किया उसके बाद से वेप्रत्यक ब्रहश्पतिवार को गुरु भगवान का व्रत और पूजन करने लगी ब्रहश्पती भगवान की क्रिपासे उनके पास धन हो गया परन्तु रानी फिर पहले की तरह से आलश्य करने लगी तब दासी बोली, देखो रानी तुम पहले भी इसी प्रकार आलश्य करती थी तुम्हें धन के रखने में कश्ट होता था इस कारण सभी धन नश्ट हो गया अब गुरु भगवान की क्रिपा से धन मिला है तो फिर तुम्हें आलस्य होता है बड़ी मुसीबतों के बाद हमने यह धन पाया है इसलिए हमें दान पुन्य करना चाहिए दासी ने रानी से कहा कि हे रानी तुम भूखे मनुष्यों को भोजन करवाओ प्याव लगवाओ ब्रामणों को दान दो कुँआ तालाब बावडी आधी का निर्मान करवाओ मंदिर पाट सालाएं बनवा कर दान दो कुमारी कन्याओं का विवाह करवाओ धन को शुबकारियों में खर्च करो जिससे तुम्हारे कुल का यश बढ़े और स्वर्ग प्राप्तो और पित्री प्रसंण हो दासी की बात मानकर राणी ने इसी प्रकार के कर्म करने प्रारंब किये जिससे उनका यश काफी फैलने लगा एक दिन राणी और दासी आपस में विचार करने लगे कि न जाने राजा किस दसामे होंगे उनकी कोई खोज खबर नहीं है गुरु भगवान से उन्होंने प्रार्थना की और भगवान ने रात्री में राजा को स्वप्न में कहा हे राजा उठ तेरी राणी तुझको याद करती है अब अपने देश को लोट जा राजा प्रातेकाल उठकर जंगल से लकडियां काड कर लाने के लिए जंगल की ओर चल पड़ा जंगल से गुजरते हुए वा सोचने लगा कि राणी की गलती की वज़े से कितने दुख भोगने पड़े राजबाट छोड़ कर उसे जंगल में आकर रहना पड़ा जंगल से लकडियां काड कर उन्हें बेच कर गुजरा करना पड़ा उसी समय उस जंगल में ब्रिशश्पती देव एक साधू का रूप धारन करके आए और राजा के पास आकर बोले हे लकड़ारे तुम इस सुनसान जंगल में किस चिंता में बैठे हो मुझे बतलाओ यह सुनकर राजा के नेत्रों में जल भर आया और वह साधू की वंदना करके बोला हे प्रवो आप तो सब कुछ जानने वाले हैं इतना कहकर राजा ने साधू को अपनी संपुर्ण कहानी सुना दी महात्मा तो सुभाव से ही द्यालू होते हैं वे राजा से बोले हे राजा तुम्हारी पत्नी ने ब्रिहश्पती देव के प्रती जो अपराद किया था जिसके कारण तुम्हारी यह दशा हुई अब तुम किसी प्रकार के चिंता मत करो भगवान तुम्हें पहले से बहुत अधिक धन देंगे देखो तुम्हारी पत्नी ने ब्रिहश्पतिवार का व्रत करना प्रारंब कर दिया है और अब तुम भी ब्रिहश्पतिवार का व्रत करके चने की डाल व गुड और जल को लोटे में डाल कर केले के पत्ते से भगवान विश्नु का पूजन करो फिर कथा कहो या सुनो भगवान तुम्हारी सब मनो कामनाओं को पूर्ण करेंगे साधु को प्रसन देख कर राजा बोला हे प्रभो मुझे लकडी बेज कर इतना पैसा भी नहीं बचता जिससे भोजन के उपरांत कुछ बचा सकू मैंने रात्री में अपनी रानी को व्याकुल देखा है मेरे पास कोई साधन नहीं जिससे उनका समाचार जान सकू फिर मैं प्रिहश्पतिवार की कौन सी कहानी कहूं या सुनू मुझको तो कुछ भी मालूम नहीं है साधु ने कहा हे राजा तुम किसी बात के चिंता मत करो ब्रिहश्पतिवार के दिन तुम रोजाना की तरह लकडियां लेकर शहर में जाओ तुमें रोज से दुगनाधन प्राप्त होगा जिससे तुम भली भाती भोजन कर लोगे तथा ब्रिहश्पतिव की पूजा का सामान भी आ जाएगा और ब्रिहश्पतिव की कथा इस प्रकार है प्राचीन काल में एक बहुत ही निर्धन ब्रामवण रहता था उसके कोई संतान नहीं थी वहनित के पूजा पाट करता था परन्तु इसके इस्त्री बहुत ही मलींता के साथ रहती थी वह नतोशनान करती थी और नहीं किसी देवता का पूजन करती थी प्रातेहकाल उड़ते ही सर्वपर्थम भोजन करती थी बाद में कोई अन्यकारे करती थी ब्रामः देवता बहुत दुखी रहते थे वे पत्नी को बहुत समझाते किन्थु उसका कोई परिणाम नहीं निकलता था भगवान के अनुकमपा से एक समय उस ब्रामः की पत्नी गर्भवती हुई और दस्वे मही ने एक सुन्दर कन्या को जन्म दिया निर्धन ब्रामः कन्या के जन्म से बहुत दुखी हुआ धीरे धीरे ब्रामः की कन्या बड़ी होने लगी बचपन से ही उस कन्या की रुची भगवान विश्नु की पूजा में थी वह प्रातर उठते ही शनाना दी करके भगवान विश्णु की पूजा करने मंदिर में जाती थी ब्रहश्पतिवार को वरत करके विधिवत पूजा पाठ करती थी और पूजा पाठ करने के बाद पढ़ने के लिए पाठ साला में जाती थी घर से चलते हुए वह मुठी भर जो साथ ले कर जाती और पाट साला के रास्ते में थोड़े थोड़े जो गिराती जाती थी जब वह पाट साला से घर लोड़ती तो जोके वो दाने सोने में बदले हुए मिलते थे लड़की सभी दाने सोने के बीन लाती थी एक दिन जब वह सोने के दानों को साफ कर रही थी तो उसकी माने कहा बेटी सोने के दाने साफ करने के लिए सोने का सूप भी होना चाहिए अगले दिन ब्रहश्पति वार था उसने भगवान ब्रहश्पति देव की पूजा करते हुए प्रार्थना की कि हे भगवान यदि आपका वरत मैंने विधिवत किया है तो मुझे सोने का सूप दे दो भगवान ब्रहश्पति देव ने उसकी मनो कामना पूरी करने का वचन दिया पाट साला से लोटते समय उसे रास्ते में सोने का सूप पड़ा हुआ मिला घर लोटकर सोने का सूप अपनी माँ को दिखा कर वह सोने के दाने साफ करने लगी उसी समय नगर का राजकुमार उसके घर के पास से गुजरा उस सुन्दर लड़की को सोने के सूप में जो साफ करते देखकर राजकुमार उस पर मोहित हो गया महल में लोटकर राजकुमार ने राजा से उस लड़की से विवाह करने की इच्छा प्रकट की तो राजा ने ब्रामः को महल में बुला कर राजकुमार से उस लड़की के विवाह की बात कही ब्रामः तयार हो गया धूम धाम से उस लड़की का विवाह राजकुमार से हो गया दुलहन बनकर ब्रामःड की लड़की महल में चली गई लड़की के जाने से ब्रामःड फिर से निर्धन हो गया उसे कई-कई दिन भोजन भी नहीं मिलता था बहुत दुखी होकर ब्रामःड एक दिन अपनी लड़की के पास किया अपने पिता से निर्धनता का समाचार सुनकर उसे बहुत सा धन देकर पिता को विदा किया उस धन से ब्रामःड के कुछ दिन तो आराम से गुजर गए लेकिन जल्दी ही फिर से भूखो मरने की हालत हो गई ब्रामःड अपनी लड़की से धन लेने के लिए फिर महल में पहुचा लड़की ने पिता की बुरी हालत देखकर कहा पिता जी आखिर कब तक आप मुझसे धन लेकर जीवन यापन करेंगे आप कोई ऐसा उपाई क्यों नहीं करते जिससे की आपका घर धन समपत्ती से भर जाए ब्रामः ने कहा मैंने तेरी मा को बहुत समझा लिया पर उसकी समझ में कुछ भी नहीं आता उसका फूहरपन नश्ट हो तो घर की निर्धनता भी दूर हो जाए तब कुछ सोच कर लड़की ने पिता से कहा हे पिता जी आप कुछ दिनों के लिए मा को मेरे पास छोड़ जाओ तब कुछ सोच कर ब्रामः पत्नी को लड़की के पास महल में छोड़ाया लड़की ने अपनी मा से कहा मा तुम कल प्रातेहकाल उठकर शनाना दी करके भगवान ब्रिहश्पती देव का यानि के विश्णु जी का पूजन अवश्य करना पूजा करने से तुम्हारी निर्धनता अवश्य ही दूर हो जाएगी लेकिन उसकी मा ने उसकी कोई बात नहीं मानी तब क्रोधित होकर लड़की ने अपनी मा को एक कक्ष में बंद कर दिया सुर्योदय के समय मा को उठाकर जबर्दस्ती उसे शनान कराया फिर मंदिर में ले जाकर भगवान ब्रिहश्पती देव की पूजा कराई कुछ दिनों तक ऐसा करने से मा की बुद्धी में परिवर्दन हुआ और वहस्वयम ही ब्रिहश्पती वार का वरत रखने लगी उसके वरत रखने से ब्रामभण के घर में भगवान विश्णू की अनुकमपा से धन की वर्षा होने लगी दोनों पति-पतनी धन समपत्ती पाकर आनंद पुर्वक जीवन यापन करते हुए विश्णू धाम को चले गए लकड़हारा बने राजा ने उन साथू से भगवान ब्रिहश्पती देव की यह कथा सुनकर ब्रिहश्पती वार का वरत करके भगवान विश्णू की पूजा की उस दिन से उसके सभी क्लेश दूर हो गए लेकिन अगले ब्रिहश्पती वार को काम काज में अतिक व्यस्त रहने के कारण उसने भगवान ब्रिहश्पती देव का वरत नहीं किया भगवान ब्रहश्पती देव लकड़ारे से क्रोधित हो गए और उसे भूल की सजा दी उस दिन नगर के राजा ने नगर में घोशना करके सब को सुचित किया कि प्रतेक नागरीक मेरे महल में भोजन करने आए जो नहीं आएगा उसे अपराधी मान कर भारी दंड दिया जाएगा लकड़ारा बने राजा ने उस नगर के राजा की घोशना तो सुनी लेकिन जंगल से लकड़ी काड़ कर लाने और उन्हीं बेचने में देर हो जाने के कारण वह समय पर महल में भोजन करने नहीं जा सका अतह राजा के सैनिक उसे पकड़ कर महल में ले गए राजा ने उसे महल के एक कक्ष में बिठा कर भोजन कर आया उस कक्ष में एक खूटी पर रानी का सोने का हार लटका हुआ था लकड़ारा अकेला उस कक्ष में भोजन कर रहा था तभी उसने एक आस्चरे जन घटना घटी देखी देखते ही देखते वह खूटी हार को निगल गई थोड़ी देर के बाद राजा ने हार को गायब देखा तो लकड़ारे को कारावास में डलवा दिया लकड़ारा मन ही मन अपने भागय को कोसने लगा तभी उसे जंगल में मिले साथू का स्मरण हो आया थोड़ी देर बाद में भगवान ब्रहश्पती देव सन्यासी के रूप में उसके सामने प्रकट हुए और कहा हे लकड़ारे तुने ब्रहश्पती वार के दिन भगवान ब्रहश्पती देव की पूजा नहीं की इसी कारण तुम्हें कश्ट हुआ है लेकिन अब तुम चिंता मत करो, ब्रिहश्पतिवार के दिन कारागार के दरवाजे पर तुम्हे कुछ पैसे पड़े हुए मिलेंगे, उन पैसों से भगवान ब्रिहश्पतिदेव का वरत करके उनकी पूजा करोगे, तो तुम्हारे सारे दुख नश्ठ हो जाएंगे ब्रहश्पतिवार के दिन दर्वाजे पर पड़े मिले पैसों से चने और गुड मगा कर लकड़ारे ने ब्रहश्पतिवार की कथा कही तो भगवान प्रिहश्पती देव ने प्रसंद होकर उस नगर के राजा को स्वपन में लकड़ारे को कारागार से मुक्त करने का आदेश दिया सुबह राजा ने अपने कक्ष में आकर देखा तो खूटी पर रानी का हार टंगा हुआ था राजा ने लकड़ारे को मुक्त कर दिया और उसे धन और आभूशन देकर विदा किया लकड़ारा बना राजा उस नगर से चलकर अपने नगर में पहुँचा तो उस नगर में कुए, धर्मसाला, बाग बगीचे देखकर बहुत प्रसंद हुआ राजा ने किसी से पूझा ये कुए, धर्मसालाई किसने बनवाई है, सबने उसे बताया कि ये सब राणी और उसकी दासी ने बनवाई है राजा महल में पहुँचा तो रानी ने उसका भव्य स्वागत किया तब राजा ने निश्चय किया कि सपताह में एक बार तो सभी ब्रहश्पती देव का व्रत तथा पूजन करते हैं परन्तु मैं प्रति दिन व्रत किया करूँगा तथा दिन में तीन बार कथा कहा करूँगा अब राजा हर समय दुशाले में चनी की दाल बांधे रहता था तथा दिन में तीन बार ब्रहश्पती देव की कथा कहता कुछ दिनों के बाद राजा को अपनी बहन की याद आई एक दिन घोडे पर सवार होकर राजा अपनी बहन से मिलने चल दिया अभी राजा नगर के बाहर पहुँचा ही था कि उसने कुछ लोगों को एक शब को ले जाते हुए देखा राजा को स्मरण हो आया कि आज उसने किसी को ब्रिहश्पतिवार की कथा नहीं चुनाई राजा ने उन लोगों को रोक कर कहा हे भाईयों आप सब को ले जाने से पहले मुझसे ब्रिहश्पतिवार की कथा सुनले लोगों ने राजा पर प्रोधित होते हुए कहा तुम पागल तो नहीं हो लेकिन कुछ बड़े बुढ़े लोगों ने कहा अच्छा भाई साथ में चलते चलते तुम अपनी कथा भी सुनालो राजा ने चलते हुए आधी कथा ही सुनाई थी कि शव हिलने लगा राजा के पूरी कथा सुनाते ही शव उठकर बैठ गया लोगों ने हैरानी से दातों तले उंगली दबाई और अगले ब्रहश्पतिवार से भगवान ब्रहश्पति देव का व्रत करने तथा कथा सुनने क निश्चय कर लिया घोडे पर सवार होकर राजा चलते हुए एक किसान के पास पहुंचा किसान अपने खेत में हल चला रहा था राजा ने कहा अरे भाई मुझसे ब्रिहश्पतिवार की कथा सुन लो किसान जुझला कर बोला जब तक मैं तेरी कथा सुनूंगा तब तक तो मै चार हरे या जोत लूंगा जा अपनी कथा किसी और को सुनाना राजा निराशो कर चलने लगा तभी किसान के बैल लडखडा कर जमीन पर जा किरे और किसान के पेट में भी बड़े जोरों का दर्ध होने लगा उस किसान की पत्नी जब खाना लेकर आई तो उसने किसान से इ तेरे खेत पर चलकर ही कहो राजा ने उसके साथ खेत पर पहुँचकर ब्रहश्पतिवार वरत की कथा सुनाई तभी बैल उठकर खड़े हो गये किसान के पेट का दर्ध भी तुरंद ठीक हो गया राजा अपनी बहन के घर पहुँचा तो उसकी बहुत आउभगत हुई अ भोजन नहीं किया हो उसकी बहन बोली भाईया हमारे घर में तो क्या आपको पूरे नगर में कोई ऐसा व्यक्ति नहीं मिलेगा जिसने सुबह सुबह भोजन नहीं किया हो तब राजा ने अपनी बहन के घर से निकल कर उस नगर में बिना भोजन की व्यक्ति की तलाश की एक गडरिये के घर में उसका बेटा बीमार होने के कारण भूका रह गया था राजा ने उसको जाकर ब्रिहश्पति वारवरत की कथा सुनाई कथा सुनते सुनते ही गडरिये का बीमार बेटा बिल्कुल ठीक हो गया सबने राजा की बहुत प्रसंसा की एक दिन राजा ने अपनी घर जाना चाहते हैं तुम भी हमारे साथ चलो कुछ दिन वहां रहकर लोट आना राजा की बेहन ने अपनी सास से पूछा तो सास ने ताने देते हुए कहा बहु माई के जाना हो तो अकेली ही जाना मेरे पोतों को मत ले जाना तुम्हारे भाई के कोई संतान नहीं है कहीं तुम ही जाकर क्या करोगी बड़े दुखी मन से राजा अपने नगर को लोटाया राणी ने राजा से कहा आप तो अपनी बेहन को साथ लाने की बात कहकर गए थे फिर बेहन को साथ क्यों नहीं लाए तब राजा ने दुखी होते हुए कहा हे राणी हम निसंतान है कुई हमारे घर आना पसंद नहीं करता। राजा से स्वपन में आकर कहा हे राजा उठ सभी सोच त्याग दे तेरी राणी गर्ब से है राजा को यह बात सुनकर बड़ी खुशी हुई दसवे महीने उन्हें एक सुंदर पुत्र की प्राप्ती हुई राजा और राणी दोनों बहुत प्रसन्द हुए तब राजा ने राणी से कहा हे राणी स्ट्री बिना भोजन के रह सकती है पर बिना कहे नहीं रह सकती जब मेरी बहन आवे तब तुम उस से कुछ मत कहना राणी ने सुनकर हा कर दिया जब राजा की बहनन ने यह शुब समाचार सुना तो बोहत प्रसन्द हुई और बढ़ाई लेकर अप जीवन परियंत ब्रिहश्पती वार का व्रत करते रहे। उनके घर में धनकी वर्षा होती रही। इस तरह आनंद पुर्वक जीवन यापन करते हुए राजा रानी भगवान ब्रिहश्पती देव की अनुकंपा से मुक्ष को प्राप्त करके सीधे वैकुंट धाम पहुँच गये। ब्रिहश्पती वार को विधिवत व्रत करके जो इस्त्री पूरुष भगवान विश्णु की पूजा करते हैं भगवान उनकी सभी मनों कामनाय पूर्ण करते हैं। ब्रिहश्पती देव उसकी सभी मनों कामनाय पूर्ण करते हैं। जो सत्भावना पुर्वक ब्र ब्रयाश्पति देव की आरती करनी चाहिए तो चलिए अब आरती कर लेते हैं ओम जैब्रिहश्पति देवा, स्वामी जैब्रिहश्पति देवा, छिन छिन भोग लगाऊं, कदली फल मेवा ओम जैब्रिहश्पति देवा, तुम पूरण परमात्मा, स्वामी तुम अंतर यामी, जगत पिता जगदीश्वर, तुम सब के स्वामी, ओम जैब्रिहश्पति देवा चरणामृत निज निर्मल, सब पातक हरता, सकल मनोरत दायक, क्रिपा करो भरता, ओम जैब्रिहश्पति देवा तन मन धन अरपण कर, जोजन सरण पड़े, प्रभू प्रकट तब होकर, आकर द्वार खड़े, ओम जैब्रिहश्पति देवा दीन दयाल दयानिदी, भक्तन हितकारी, पाप दोस सब हरता, भवबंधन हारी, ओम जैब्रिहश्पति देवा सकल मनोरत दायक, सब संशय हारी, विशय विकार मिटाओ, संतन सुख कारी, ओम जैब्रिहश्पति देवा जो कोई आरती तेरी प्रेम सहते गावे, जेश्टानंद आनंदन, सोनिश्चय पावे, ओम जैब्रिहश्पति देवा और अब सच्चे मन से, श्रद्धा भाव से, प्रेम से जैकारा लगाईए, ब्रिहश्पति भगवान की जै, श्री लक्ष्मी नारायन की जै, जै जै श्री कृष्णा, जै श्री राधे दोस्तों, आज की वीडियो आपको कैसी लगी, कमेंट बॉक्स में जरूर बताईए, और अच्छी लगी हो वीडियो तो लाइक करके और शेयर भी जरूर कीजिए, और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो आज क की वीडियो अगर आपको अच्छी लगें, तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर ड्रेस कर लीजिए, इससे यह होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी, उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय प्रप्राप्त होगी, मिलती हूं मैं आप स अगली वीडियो में तब तक के लिए, नमस्कार